हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे JEE Advanced एग्जामिनेशन के बारे में जो आपके हो चुके हैं, मार्क्स वर्सेस रैंक जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ में AAT एग्जामिनेशन, कुछ बच्चे ने comment किया था AAT एग्जामिनेशन जो आपका आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, कौन से बच्चे दे सकते हैं, JEE Advanced क्वालिफाई करने के बाद देना है कि किस तरह से फॉर्म फिल करना है, ये सारी चीज़ें। अब आपको पता है कि JEE Advanced examination already conduct हो चुका है और AAT एग्जामिनेशन जो है ये आपका जब रिजल्ट आएगा तब कंडक्ट होगा। तो एक बच्चे ने comment किया कि भैया बी आर्क के लिए JEE Advanced हुआ है कि नहीं, बी आर्क कट ऑफ क्या, कैसे पता लगेगा कि JEE Advanced में क्वालिफाई है या नहीं, फिर बीटेक देखना है और AAT में 75% क्राइटेरिया, सब कुछ सब कुछ जो डाउट है ना ये सारा क्लियर कर दूंगा बच्चे आपका। तो वीडियो में एंड तक बने रहना। सबसे पहले JEE Advanced जो आपने एग्जामिनेशन दिया 4 जून को, उसका एक्सपेक्टेड रैंक वर्सेस मार्क्स दे सकते हो। ये ऑफिशियल डेटा नहीं है लेकिन प्रीवियस ईयर का डेटा कर सकते हो, उसके आधार पे ये डेटा को बनाया गया है। तो ये इंटरनेट पे है, आप भी इजीली चेक कर सकते हो और ये आपका कुछ इस बार रहने वाला है, ठीक है। तो ये बच्चे ने comment किया था। साथ में ये भी बोल दूँ, जोसा काउंसलिंग स्टार्ट होने वाला है तो डिस्क्रिप्शन में Counselling Form है, साथ में हमारे जो एकेडमिक काउंसलर हैं उनसे आप बात कर सकते हो, ये नंबर भी है और फॉर्म फिल कर दोगे तो हमारी टीम आपको कॉन्टैक्ट कर लेगी। अब बात करें आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड टेस्ट के बारे में, तो AAT एग्जामिनेशन होता है बी आर्क के लिए। अब ये कौन कौन से IITs में ये कोर्सेज अवेलेबल है, तो तीन ही IITs हैं जिसमें कोर्स अवेलेबल है। B Arch programme IIT BHU जो वाराणसी में है, IIT खड़गपुर और IIT रुड़की। और ये जो बी आर्क प्रोग्राम है ये आर्किटेक्चर के कोर्सेज के लिए है। इसमें आपको आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड टेस्ट देना होता है जो कि आप पास करोगे तभी आप एडमिशन ले पाओगे। सबसे महत्वपूर्ण बात, कौन से बच्चे इस एग्जामिनेशन को दे सकते हैं, तो यहाँ स्पष्ट देख सकते हो, यहाँ स्पष्ट लिखा हुआ है रेड कलर से, only those candidates who have qualify in JEE Advanced 2023। JEE Advanced का जो आपका 18 जून को रिजल्ट आने वाला है, जो भी बच्चे इसमें क्वालिफाई करेंगे, ठीक है, जो क्वालिफाई करेंगे। अब क्वालिफिकेशन का मतलब क्या है तो वो भी मैं आगे आपको बताऊंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहना। क्वालिफिकेशन का मतलब ये नहीं है कि आपको कुछ कट ऑफ पार करना होता है, एक स्पेसिफिक एक सब्जेक्ट में नंबर लाना होता है या फिर टोटल में नंबर लाना होता है तो आप क्वालिफाई होते हो। तो जो भी बच्चे क्वालिफाई करेंगे वो एलिजिबल होंगे AAT एग्जामिनेशन के लिए। क्वालिफाइंग मार्क भी मैं आपको दिखाऊंगा। और मान लो कि आप JEE Advanced क्वालिफाई कर लेते हो और आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड टेस्ट पास कर लेते हो, तो आपका ट्वेल्थ में क्या परसेंटेज रहेगा, तो ट्वेल्थ में वही परसेंटेज रहेगा जो आपने JEE Advanced एग्जामिनेशन के लिए दिया है, यानी कि 75% वहाँ भी देखने को मिलता है। तो ये आर्किटेक्चर के कोर्सेज हैं आपके, और BHU, खड़गपुर और रुड़की में आपको ये कोर्सेज मिलता है। अब देखो मिनिमम परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो कि आपको क्वालिफिकेशन के लिए लाना होता है, जैसा कि मैंने आपको बोला कि minimum percentage of marks each subject, एक सब्जेक्ट में तो आपका 10 होना चाहिए, और minimum percentage of aggregate marks यानी कि सब सब्जेक्ट को मिला दे तो 35% या उससे अबव होना चाहिए, एक सब्जेक्ट में 10% और मिनिमम परसेंटेज एग्रीगेट मार्क्स 35।
जनरल ई डब्ल्यू एस की 9 देख सकते हो और 31.5, ओ बी सी के लिए 9% और 31.5%। ये नंबर नहीं है, यह परसेंटेज है, ठीक है, minimum percentage of marks in each subject. तो वो आप अपना रैंक वाइज चेक कर लेना। ओवरऑल जो मार्क्स जितने भी है एक सब्जेक्ट में उसको 10% निकाल लोगे तो वो इसलिए आ जाएगा। अब ए ए टी एग्जामिनेशन की बात करें तो ए ए टी का जो एग्जामिनेशन है आपका, इसका जो रजिस्ट्रेशन है ये कब पता चलेगा? तो जेईई मेन के ऑफिशियल, जेईई मेन नहीं, JEE Advanced के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। 18 जून से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा और 19 जून को रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। आपको ये भी पता है कि 18 जून को JEE Advanced एग्जामिनेशन का रिजल्ट आएगा, तो जो भी बच्चे क्वालिफाई होंगे वही इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। जो बच्चे JEE Advanced क्वालिफाई होंगे वही रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे ए ए टी एग्जामिनेशन, जो कि आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। संडे को सुबह 10 बजे से मंडे को शाम के 5 बजे तक, ध्यान रखना। आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड टेस्ट आपका 21 जून को होगा और टाइमिंग आपका रहेगा 9 A M to 12 P M के बीच में। जो भी कैंडिडेट्स हैं जिनका भी एग्जामिनेशन होगा उनको 8 बजे एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुंचाना है और आपका जो रिजल्ट है ये 24 जून को पब्लिश कर दिया जाएगा शाम के 5 बजे। तो जो JEE Advanced की अथॉरिटी आई आई टी गुवाहाटी जो कंडक्ट कर रही है वो अपने टाइम के पूरे पक्के होते हैं, उसमें कोई टेंशन की बात नहीं होती। ये आपको Counselling Form देखने को मिल जाता है जिसको आप फिल कर सकते हो और साथ में नंबर भी है, अगर कॉल करना है तो कॉल कर लेना, नहीं तो हमारी टीम आपको कॉन्टैक्ट कर लेगी। अब देखो एलिजिबिलिटी की बात करें तो जिस तरह से आई आई टीज़ में एडमिशन के लिए आपको 75% चाहिए होता है, वो ये यहाँ भी लगेगा। 75% आपको परसेंटेज चाहिए होगा, ध्यान रख लेना। क्लास ट्वेल्थ में अगर आप जो S C S T category हो तो उसके लिए 65% रखा गया है और अगर आप जनरल ओबीसी कैंडिडेट हो तो 75% आपके सारे सब्जेक्ट के मिला के आने चाहिए और एस सी एस टी के लिए 65% या फिर टॉप 20 परसेंटाइल में हो तो भी चलेगा। कैटेगरी वाइज टॉप 20 परसेंटाइल में हो, जो भी स्टेट बोर्ड में हो या फिर अगर सी बी एस ई बोर्ड में हो तो ये सारी चीज़ें हैं। रजिस्ट्रेशन आपको ऑनलाइन करना है। ए ए टी के थ्रू आपको जितने भी आई आई टीज़ है उसमें एडमिशन मिलेगा, जिसमें मैंने आपको बता दिया आई आई टीज़ के नाम। 3 घंटे का एग्जामिनेशन होगा। क्वेश्चन पेपर आपका ए ए टी का इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। एडमिट कार्ड आपको वेबसाइट से डाउनलोड करना होगा और एग्जामिनेशन में आपका ओरिजिनल फोटो आइडेंटिटी कार्ड, ये सारी चीज़ें, साथ में ड्राइंग और कलर एड भी आपको ले जाने की ज़रूरत होगी, जो कि आप जिससे ड्राइंग बनाओगे। और साथ में ये भी बता दूं, joint implementation committee of JEE Advance वो डिसाइड करेंगे ए ए टी के कट ऑफ, जो कि हर साल रिलीज़ किए जाते हैं काउंसलिंग के बाद। तो 2000 अगर आप 22 का देखना चाहते हो तो comment करके बताना, मैं आपको बता दूंगा। और रिजल्ट जो है आपका वो ए ए टी एग्जामिनेशन का डिक्लेयर किया जाएगा JEE Advanced के वेबसाइट पे। अब देखो 18 जून को जैसे ही आपका JEE Advanced का रिजल्ट आएगा, कैटेगरी वाइज सक्सेसफुल रैंक भी आ जाएंगे और जो भी बच्चा क्वालिफाई होगा उनका स्पष्ट दिख जाएगा। तो आपके mobile number, register mobile number पे भी मैसेज कर दिया जाएगा। इंडिविजुअली रैंक कार्ड सेट सेंड नहीं किया जाएगा, तो आप वेबसाइट से डाउनलोड कर पाओगे। ये सारी चीज़ें हैं। साथ में जो भी बच्चा JEE Advanced एग्जामिनेशन दे दिया है जोसा काउंसलिंग के लिए, उसको 19 तारीख से अपना रेडी रहना है। और क्वालिफिकेशन का मतलब मैंने बता दिया कि आपका अगर उतना मिनिमम परसेंटेज रहता है तो आप क्वालिफाई हो। एडमिशन के लिए जो भी मेरिट वाले स्टूडेंट हैं उनको काउंसलिंग करना होगा और उनके मेरिट के हिसाब से उनको सीट अवेलेबिलिटी दी जाएगी।
AAT examination के बारे में ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया। अगर बात करें आईआईटी रुड़की में 35 सीट अवेलेबल हैं आर्किटेक्चर के, और आईआईटी खड़गपुर में 45 सीट्स हैं जिसका एडमिशन एएटी के स्कोर पे होता है, आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड टेस्ट। ये सारी चीज़ें आपको मालूम चल गई हैं। तो डिस्क्रिप्शन में वही Counselling Form है, एक बार चेकआउट कर लेना। मुझसे कांटेक्ट करना है तो ईमेल एड्रेस है, Telegram Channel है, ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी क्वेरी है तो comment कर देना। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और Share कर देना, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर देना। इसी तरह के वीडियोस लगातार आपको मिलते रहेंगे। So thank you for watching, thank you.